टॉप फो बैस्ट लैप्टप फो प्रोग्रामिंग के लिए एंड कोडिंग के लिए तो भी अगर आप प्रोग्रामिंग करते हो कोडिंग करते हो एंड अगर आपका बिल्ड पचास जार है हम इस प्राइज रेंज की बात करेंगे तो बात करते हैं सीधा नंबर फो की बात करते हैं लेकिन नमब फो की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी मैं आपको जितने भी लैप बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने फूर के भी ट्राइब करना है आप कर सकते हो अगर आपने गेमिंग करने हैं हा आपने ऐसा क्रेटर काम करने अगर मिंग करने हैं दोन विल्ड शॉस्पॉर्ट करना है कर सकोंगे तो बात करते हैं कि अगर इस लैप्टाप की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसका डिजाइन वह बहुत ज्यादा इसको सूड करता है अगर आपको की बूड पर जादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है वह बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत अगड़ी है आपको HD प्लस वेब कैमरा साथ में फ्री अफ कोस्त देखने को मिलेगा जो कि प्लस पर आजाता है अगर आपने आउनलेन क्लासे से लगानी है आप के लिए प्लस मैं आपको बता जाता है जाता हो अगर आपने वीडियो एक्टिंग करना है क्रेटर काम करना है प्लस अगर आप गीमिंग वगारा भी करना जाते हो आप कर सकते हो विकाज आपको graphic card की बात करूँ आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है I5 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती है को मिल जाता है मैं आपको main specification बदा देता हूँ थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह display की बातों को 14-inch Full HD display मिल जाती है जो कि anti-glate display प्रोसासर की बातों को I5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती graphic card की बात करूँ आपको Nvidia MX350 2GB देखने को मिल जाता है my notebook horizon की अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूं so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए यह laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा आप आगे बात करते हैं number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा इसर इसपायर 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपका प्रेड़ 50,000 से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है SSD देखने को मिल जाती है SSD के benefit की अगर मैं बात करूं तो बैए SSD का benefit यह होता है अगर आप टाट आफ गराज जल्दी ट्रांसफर करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो न तो उसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीजी नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप डाट आफ गराज जादा ट्रांसफर करते में Acer Spire 5 यह specification के साथ देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको बता दिये Acer Spire 5 के भी अगर मैं specification के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है आपको 45 के बजिट से लेके 50,000 के बजिट तक यह laptop देखने को मिल जाते है तो अगर आपने office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर programming करने है coding करने है कोई heavy software यूज करना है video editing करना जाते हो या gaming करना जाते हो आप इस पे कर सकते हो आपको 2 GB graphic card मिल जाता है 8 GB RAM मिल जाते है जिसको आप upgrade कर जाते हो 16 GB तक अगर आपने video editing करने है तो भई मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16 GB RAM के यार minimum चल की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number two and number one को दोनों को मैंने combine कर दिया because दोनों ही laptop जो वह Acer की आउर से ही आते है इस budget range में Acer बहुत ज्यादा सही कर रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ दो laptops के बारे में मैं बात करूं Acer Aspire 7 की and मैं बात करूं Acer Nitro 5 की सबसे पह loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज करना है gaming करना है वीडियो एक्टिंग करना है आपके लिए best होने वाला Acer Nitro 5 पहले मैं गलत बोली लगा था आपके लिए best हो सकता है Acer Nitro 5 आप जा सकते हो Acer Nitro 5 की और वो बहुत ज़्यादा अगरा laptop है तो अगर आपको gaming करना जाते मैंने आपको बता दिया अगर आपको office पर के लिए चाहिए मैंने आपको भी बता दिया अभी बात करते हैं दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं तो यह डिस्प्ले की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तगरा भी न देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता है उप्रेणी देखने को मिल जाती है प्लस आपको fingerprint वगार भी देखने को मिल जाती है बैटरी की बात करूं आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको 50,000 से लेक access के साथ ठीक है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है अपको गरेट आप 32GB तक कर सकते हो प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाती है बैंटरी की बात करूं आपको 6 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 57,000 के budget में इस से नीट्रो 5 देखने को मिल जाएगा तो यहर मेंने आपको दोनों ही laptop के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको laptop बता है उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो यहर अगर आप extra पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाता हूँ आपके लिए यह दोनों आपके लिए best deal हो सकता है इस price range में Acer बहुत तगड़ा है अगर आपका budget 30,000 होता है तो मैं आपको लिनोवो laptop के और जाने को कहा था विकर उतने price range में लिनोवो बहुत तगड़ा करना लेकिन अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है इस price range में Acer laptop बहुत जादा तगड़ तो यार अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिया जो कि आपके लिए perfect deal हो जकता है अगर आप कोई भी हैवी software यूज़ करना जाते हो पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ाते हो ओफिस बार के लिए चाहिए programming करने है coding करने है जागर आपने as a creator काम करना जा कोई भी loaded file पर काम करना आप स आप में देखने को मिल जागा उसको जाट पर नहीं मिलते नेक्स्ट वीडियो में ने वीडिको साथ तेंक्यू